स्वागत है आपके अपने ही channel math kingmaker concept पे फोकस। लास्ट डे हमने चैप्टर पढ़ा था vedic mathematics में multiplication करने का तरीका, that was Nikhilam sutra. उसमें कुछ पा, पार्ट जो है बचा हुआ रहा था। मैंने आपको वादे के अनुसार कहा था कि मैं आपको सेकंड लेक्चर लेके आने वाला हूँ, जिसमें आप किसी भी नंबर को किसी भी नंबर से कैसे मल्टीप्लाई करना है वो आपको सिखाने वाला हूँ। एक बहुत सिंपल छोटा सा तरीका आपको मैं यहाँ पे बताने वाला हूँ, ठीक है। तो उसका नाम क्या है? उसका नाम है Urdhva tiryak सूत्र। Urdhva tiryak सूत्र क्या कहता है? मान लो आपको मल्टीप्लाई करना है ट्वेल्व का और थर्टीन का, तो इसका मल्टीप्लाई करने का तरीका क्या है? बहुत सिंपल सा तरीका है, vedic mathematics की हेल्प लेते हुए इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो। मल्टीप्लाई किया वन आया, ठीक है। अब ये हुआ इसका फर्स्ट पोर्शन। सेकंड पोर्शन में क्या करना है, हमें क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। वन का थ्री में मल्टीप्लाई करेंगे और वन का टू में मल्टीप्लाई करेंगे, तो कितना हो जाएगा मल्टीप्लाई? टू प्लस थ्री, दोनों को ऐड भी करना है, ठीक है, मल्टीप्लाई करके ऐड कर देना है। लास्ट वाले डिजिट इसके multiplication से आएगी, टू थ्री जा सिक्स, तो कितना आंसर आ गया वन फाइव सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पे कोई लिमिटेशन नहीं है, जैसा कि Nikhilam sutra में लिमिटेशन थी कि बेस के आसपास ही नंबर होगा तो उसकी मल्टीप्लाई हम इजीली कर पाएंगे। यहाँ पे ऐसा कोई लिमिटेशन नहीं है, किसी भी नंबर को किसी भी नंबर से मल्टीप्लाई करना हो, बिल्कुल सिंपल सा तरीका है, ठीक है। ओके, अब थोड़ा सा एक दूसरा नंबर हम देख लेते हैं। ये हुआ टू डिजिट का नंबर। अभी अगर थ्री डिजिट का नंबर आप ले रहे हो, ठीक है, मान लेते हैं वन ट्वेंटी थ्री लिया आपने और एक नंबर लिया आपने वन फाइव सिक्स, दो नंबर ले लिया आपने, एक वन डिजिट का और एक टू डिजिट का। तो सबसे पहले क्या करेंगे हम, इसको पहले डिजिट को मल्टीप्लाई करो, तो वन का multiplication वन में वन लिख दिया। अब जो नेक्स्ट डिजिट आएगी वो टू डिजिट टू डिजिट से मिलके बनेगी। पहली डिजिट पहली डिजिट से मिलके बनी है, दूसरी डिजिट दो डिजिट से मिलके बनेगी, मतलब दो मेंबर लेने हैं आपको, उनकी क्रॉस मल्टीप्लाई करनी है। तो वन का फाइव में मल्टीप्लाई और टू का वन में मल्टीप्लाई, जैसा कि हमने पहले किया था। तो फाइव का वन में मल्टीप्लाई फाइव और टू का वन में मल्टीप्लाई टू आ गया, तो इसको लिखेंगे हम यहाँ पे सेवन। समझ में आई बात? दोनों को ऐड कर दिया। अभी हमें क्या करना है, देखो अभी जो थर्ड डिजिट बनेगी, थर्ड डिजिट कौन सी बनेगी, उसमें आपको तीन लेने होंगे, तीन डिजिट लेनी होगी, ठीक है। तो तीन डिजिट कैसे लेनी है, देखो बहुत सिंपल सा तरीका बताता हूँ आपको। इसमें इधर से जाना है और इसमें इधर को आना है, ठीक है। क्रॉस कैसे करना है वो सीख लो, चाहे तीन डिजिट हो, चाहे दस डिजिट हो, चाहे पचास डिजिट हो, करने का तरीका बिल्कुल सेम टू सेम रहने वाला है। तो पहली डिजिट को आखिरी डिजिट से मल्टीप्लाई करेंगे, तो पहली डिजिट को आखिरी डिजिट से मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर कितना आएगा, सिक्स आएगा। फिर उसको प्लस करना है। अब देखो इस ऊपर वाली रो में आप राइट साइड में चले हो, नीचे वाली रो में लेफ्ट साइड में चले हो, तो वन यहाँ फर्स्ट था, यहाँ पे लास्ट का क्या है, सिक्स है, ठीक है।
अब, अब क्या करना है आपको कि इसका सेकंड डिजिट लेफ्ट से सेकंड और वहाँ राइट से सेकंड, तो लेफ्ट से सेकंड टू है, राइट से सेकंड फाइव है, तो टू फाइव जा टेन हो गया, ठीक है। अब थर्ड डिजिट, थर्ड डिजिट कौन सी होगी, लेफ्ट से थर्ड और यहाँ पे राइट से थर्ड, तो लेफ्ट से थर्ड कौन सी है, थ्री है, और राइट से थर्ड कौन सी है, वन है, तो ऐड किया तो कितना आया, थ्री आया। समझ गए बात। अब देखो पहले हमने दो डिजिट को ऐड किया, फिर हमने तीन डिजिट को ऐड किया। अब इसको जब मैक्सिमम तक हम जाएंगे तो उसके बाद में फिर ये घटना शुरू हो जाएगा। घटना शुरू हो जाएगा मतलब अभी तीन डिजिट को ऐड किया था, अभी फिर दो डिजिट को ऐड करना पड़ेगा हमें। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, अब हमें दो डिजिट का, ओनली दो डिजिट का मल्टीप्लाई करना है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। तो अभी दो डिजिट जो हम लेंगे वो पहली डिजिट छोड़ देंगे क्योंकि ये हम ले चुके हैं। अब हम अगले वाली दो डिजिट, लास्ट की दो डिजिट लेंगे, तो टू सिक्स जा ट्वेल्व एंड फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ट्वेल्व प्लस फिफ्टीन कितना हो गया, ट्वेंटी सेवन हो गया, ठीक है। तो मैं इसको लिख देता हूँ ट्वेल्व प्लस फिफ्टीन, ठीक है। और अब क्या लेना है, अब, अब वन डिजिट बचेगी क्योंकि दो डिजिट ले चुके हैं हम। देखो पहले हमने वन डिजिट ली, फिर दो डिजिट ली, फिर तीन डिजिट ली, उसके बाद फिर दो डिजिट लेंगे, उसके बाद फिर वन डिजिट लेंगे, तो थ्री सिक्स जा एट्टीन और वन हो जाएगा यहाँ पे कैरी, ठीक है। अब इसको करेंगे हम वन सेवन और ये हो जाएगा three plus six nine, nine plus ten nineteen, तो यहाँ पे वन कैरी हो जाएगा और twelve plus fifteen twenty seven, two carry हो जाएगा और यहाँ पे एट वन कैरी हो गया, ठीक है। तो अब इसको हम लिखना शुरू करेंगे। सबसे पहले एट लिख लो, फिर वन प्लस सेवन, क्योंकि वन कैरी था, सेवन, वन प्लस सेवन कितना हो जाएगा, नाइन हो जाएगा, ठीक है। टू प्लस नाइन अलेवन हो जाएगा, तो वन और कैरी हो गया, वन, एक वन यहाँ पे ऑलरेडी कैरी था, एक वन यहाँ पे और कैरी हो गया, ठीक है, क्योंकि टू प्लस नाइन हुआ इलेवन, तो उसका इलेवन का वन लिखा, वन कैरी हो गया। अब यहाँ पे कैरी कितने हो गए, टू हो गए, टू प्लस सेवन कितना हो गया, नाइन हो गया, और यहाँ पे वन लिखा, ठीक है। तो इस तरह से हम इसको करना है, ठीक है। अब ये तीन डिजिट का हो गया। फोर डिजिट में भी अगर होता तो क्या होता, पहले हम वन पार्ट लेंगे, पहले वन डिजिट का multiplication, फिर टू डिजिट का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, फिर थ्री डिजिट का क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन लिखने का तरीका क्या है कि लेफ्ट से राइट की तरफ चलो, तो लेफ्ट मोस्ट डिजिट का मल्टीप्लिकेशन होगा राइट मोस्ट डिजिट के साथ, फिर लेफ्ट से दूसरी डिजिट का मल्टीप्लिकेशन होगा किसके साथ, जो राइट से दूसरी डिजिट होगी। लेफ्ट से तीसरी डिजिट का मल्टीप्लिकेशन किसके साथ होगा, जो राइट से तीसरी डिजिट होगी। तो मैं आपको यहाँ पे एक जनरल एक तरीका लिख देता हूँ। जनरल तरीका फिर क्या हो जाएगा, मान लो ये A B C D E F, ठीक है, इस तरह से लिखा है, ठीक है, और यहाँ पे एक्स वाई जेड, या इसको मैं स्मॉल लेटर में लिख देता हूँ A B C D E F, ठीक है, कुछ भी नंबर हो सकता है लास्ट में भी। तो इनको कैसे मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई करना है वो मैं तरीका बता देता हूँ आपको। क्या करना है, मान लो, सॉरी यहाँ पे मान लेते हैं हम एफ तक ही छोड़ देते हैं इसको, ठीक है। कितने डिजिट है इसमें, one two three four five six, six digit है। तो इसको multiplication करने का तरीका, पहला जो पोर्शन आएगा वो इसका इसका मल्टीप्लाई आएगा, यानी कि ए ए। देखो तरीका सीख लो, तरीका सीख लो तो चीज़ें आसान हो जाएंगी। दूसरी बार में क्या लेना है, दूसरा पोर्शन क्या बनेगा, दो डिजिट का क्रॉस multiplication, दो डिजिट का क्रॉस multiplication ए का बी के साथ और प्लस ए का बी के साथ, ठीक है। अब तीन डिजिट का क्रॉस multiplication, ए का पहले सी के साथ। अब खाली हमें क्या करना है, हमें तीन डिजिट कंसिडर करनी है बस ये, ठीक है। तो अब यहाँ से लेफ्ट चलेंगे, यहाँ से राइट चलेंगे, तो ए का सी के साथ multiplication A C plus left से फर्स्ट डिजिट थी, राइट से फर्स्ट डिजिट थी। अब लेफ्ट से सेकंड डिजिट होगी तो राइट से सेकंड डिजिट होगी, तो ये हो जाएगा बी बी प्लस ये सी ए के साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा, ठीक है। फोर्थ पोर्शन क्या बनेगा, फोर्थ पोर्शन आपका अब क्या करना है हमें, अब हमें चार का पेयर लेना है, ठीक है, और उन चार पेयर में क्रॉस मल्टीप्लाई करना है। तो अब यहाँ से शुरुआत करेंगे, ए से शुरुआत करेंगे, ए से पहले डी का मल्टीप्लाई करना है, ए से डी का मल्टीप्लाई हो गया, प्लस फर्स्ट डिजिट का लास्ट डिजिट से मल्टीप्लाई हुआ, सेकंड डिजिट का लेफ्ट से सेकंड डिजिट का मल्टीप्लाई किसके साथ होगा, राइट से सेकंड डिजिट के साथ, तो ये हो जाएगा बी सी प्लस, अब लेफ्ट से थर्ड डिजिट का मल्टीप्लाई किससे होगा, राइट से थर्ड डिजिट के साथ, तो ये हो जाएगा बी और सी प्लस, अब लास्ट डिजिट का मल्टीप्लाई फर्स्ट डिजिट से हो जाएगा, तो ये हो जाएगा डी ए। कितनी डिजिट हो चुकी है अभी तक, चार डिजिट हो गई। अभी हमें क्या करना है, अभी हमें पांच डिजिट लेनी है, ठीक है। तो अभी पांच डिजिट के बारे में कंसिडर करेंगे, ये पांच के बारे में कंसिडर करेंगे, ठीक है। तो ए का मल्टीप्लाई किसके साथ, ई के साथ। मैं समझा देता हूं आपको, बाकी आराम से कर लेना। ए का ई के साथ, बी का डी के साथ, सी का सी के साथ, बी का डी के साथ होगा, ए का ई के साथ होगा। इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और उससे अगली वाली क्या होगी, सिक्स डिजिट कंसिडर करेंगे। ए का एफ के साथ, बी का ई के साथ, सी का डी के साथ, डी का ई के सी के साथ, ई का बी के साथ, एफ का ए के साथ multiplication करेंगे, उसको ऐड कर देंगे। अभी देखो छः की छः डिजिट पूरी हो चुकी है। अभी वापस से उल्टा चलना है, छः डिजिट हो गई, उसके बाद पांच डिजिट कंसिडर करेंगे। तो अभी इस पहले वाले डिजिट को छोड़ देंगे, है ना। अभी ये पांच डिजिट कंसिडर करेंगे, समझ गए बात? तो ये पाँच डिजिट कंसिडर करेंगे तो क्या करेंगे, बी को एफ के साथ, सी को ई के साथ, डी को डी के साथ, ई को सी के साथ, बी को एफ के साथ। पाँच डिजिट हो गई। अभी चार डिजिट कंसिडर करनी है तो ये दोनों डिजिट छोड़ दोगे, अब ये चार कंसिडर करोगे, ठीक है। इनको भी सेम पैटर्न में हमें मल्टीप्लाई करना है। फिर तीन डिजिट, तीन डिजिट ये वाली तीन डिजिट मिलके बनाएँगी, फिर दो डिजिट ये वाली मिलके बनाएँगी, और फिर लास्ट में वन डिजिट, वन डिजिट ये और ये मिलके बनाएँगे, ठीक है। बहुत ही सिंपल तरीका है, किसी भी नंबर का मल्टीप्लाई यहाँ पे कर सकते हो। अब हमें एक चीज़ देखनी है कि जो हमने पढ़ा थे, दो मेथड हमने यहाँ पे पढ़े हैं, Nikhilam sutra और एक Urdhva tiryak सूत्र। तो दोनों को कब कब यूज़ करना चाहिए। देखो Nikhilam sutra मैंने आपको बताया था कि जब बेस के नज़दीक नंबर हो तो हम वहाँ उसको मल्टीप्लाई करना हमें आसान रहेगा। अब हम थोड़ा सा कंपैरिजन देख लेते हैं, ठीक है, कि कौन सा मेथड से कैलकुलेशन जल्दी हो रही है। तो जिससे आपको देखो माइंड क्लियर होना चाहिए कि कौन से मेथड से कैलकुलेशन करनी है, कौन से मेथड से मल्टीप्लाई करनी है, जिससे कि आपका टाइम बचे, ठीक है। ओके, अब हम एक कंपैरिजन देख लेते हैं दोनों मेथड के अंदर, जो हमने Nikhilam sutra पढ़ा है और Urdhva tiryak सूत्र पढ़ा है, दोनों का कंपैरिजन क्या है। देखो कंपैरिजन वैसे तो कुछ नहीं है क्योंकि दोनों ही फॉर्मूलों का अलग-अलग यूज़ है। जब हम बेस के नज़दीक हो तो Nikhilam sutra यूज़ करना है, जब बेस के नज़दीक ना हो तो तब हमें Urdhva tiryak सूत्र यूज़ करना है। तो लेकिन एक ट्राई कर लेते हैं और देखते हैं कि क्या होता है। कमेंट बॉक्स में आपको भी ज़रूर बताना है कि आपको क्या लगता है कि Urdhva tiryak सूत्र अच्छा है या इजी है या फिर Nikhilam sutra इजी है। दोनों कमेंट बॉक्स में ज़रूर मुझे बताइएगा। चलिए इसको यहाँ देखते हैं। बेस थाउजेंड के पास इसको देख लेते हैं। तो बेस थाउजेंड पे ये कितना हो जाएगा, जीरो वन फाइव आएगा यहाँ पे, है ना। डेफिशिएंसी हो जाएगी जीरो वन फाइव की। इसमें डेफिशिएंसी कितनी हो जाएगी, इसमें डेफिशिएंसी हो जाएगी फाइव ट्वेंटी टू की, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई करते हैं, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, थ्री आ गया कैरी, फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, थर्टी थ्री आ गया, फिफ्टीन फाइव ज़ा सेवेंटी फाइव एंड थ्री सेवेंटी एट आ गया। लेकिन हम यहाँ पे क्या करेंगे, सेवन को एज ए कैरी लेंगे क्योंकि थ्री डिजिट से ज़्यादा नहीं लिख सकते हैं। यहाँ पे हो जाएगा आपका four sixty three, four seventy eight minus fifteen, four sixty three हो जाएगा। ये हो जाएगा फोर सेवन जीरो, सेवन को इधर ऐड कर देंगे तो ये हो जाएगा four seven zero eight three zero, ठीक है। ये आ गया फाइनल आंसर। तो ये किया हमने Nikhilam sutra से। अब हम इस पे लगाते हैं Urdhva tiryak सूत्र, तो देखते हैं क्या होता है। नाइन फोर जा थर्टी सिक्स, नाइन सेवन जा sixty three, sixty three plus thirty two कितना हो गया, नाइन्टी फाइव हो गया। नाइन्टी फाइव, नाइन यहाँ पे कैरी ले लिया, नाइन एट जा seventy two, seventy two plus fifty six, seventy two plus fifty six हो गया आपका one twenty eight, one twenty eight plus twenty one forty eight, तो वन फोर्टी एट का एट ले लिया, फोर्टीन यहाँ पे कैरी कर दिया हमने, ठीक है। ओके, उसके बाद एट एट जा sixty four, sixty four plus thirty five ये हो गया ninety, sixty four plus thirty five ninety nine हो गया, नाइन यहाँ पे लिया, नाइन यहाँ पे लिया, ठीक है। फाइव एट जा फोर्टी, जीरो यहाँ पे लिया, फोर कैरी, तो ये हो जाएगा zero nine four thirteen, एक कैरी हो गया, नाइन ऑलरेडी है, टेन प्लस एट एटीन, एक कैरी हो जाएगा, फिफ्टीन हो जाएगा, fifteen plus five twenty, two carry हो जाएगा, two plus nine eleven, eleven और थर्टी सिक्स फोर्टी सेवन, तो four seven zero eight three zero, दोनों से ही आंसर आ जाएगा। तो फाइनल निष्कर्ष यही है कि देखो जहाँ पे तलवार का काम होता है वहाँ सुई काम नहीं कर सकती, और जहाँ सुई का काम होता है वहाँ पे तलवार काम नहीं कर सकती। तो ये डिफरेंस आपको जानना बहुत ज़रूरी है। तो कैलकुलेशन बहुत ईजी हो जाएगी, multiplication बहुत ईजी हो जाएगी। तो आप इस चीज़ को ध्यान में रखो कि कौन सा तरीका कहाँ पे अप्लाई करना है, ठीक है। दोनों ही तरीकों का अपना अपना यूज़ है, दोनों ही तरीकों को हम अप्लाई कर सकते हैं। तो ये यहाँ पे मैं इस लेक्चर को यहाँ पे कंक्लूड करता हूँ। तो अगर ये तरीका आपको अच्छा लगा है तो इस लेक्चर को ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए लोगों के साथ, जिससे कि ये लेक्चर ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच सके। और बिना Nikhilam sutra के अगर आपने ये ओनली ये लेक्चर देखा है तो उसका कोई यूज़ नहीं है, आपको अच्छे से समझ में नहीं आएगा, ठीक है। चैनल को ज़रूर आप सब्सक्राइब करिए बेल आइकन के साथ, क्योंकि आने वाले जो मेरे वीडियोस होंगे वो और भी अच्छे आपको लगने वाले हैं और भी ज़्यादा गुड होने वाले हैं। Thank you very much. देखते रहिए math kingmaker.